लेकिन डरेंगे नहीं, जीतेंगे और सबको नंगा करेंगे। लड़ेंगे और जीतेंगे, लड़ेंगे और जीतेंगे।
महाराष्ट्र सरकार में मंत्री और एनसीपी नेता Nawab Malik को ED ने पूछताछ के बाद गिरफ्तार कर लिया है। Nawab Malik पर आरोप क्या है, क्यों हुई पूछताछ और क्यों हुई गिरफ्तारी, इस वीडियो में मिलेगी पूरी जानकारी। Nawab Malik पर आरोप है कि अंडरवर्ल्ड डॉन Dawood Ibrahim से उनका कनेक्शन है। खबर है कि Dawood के भाई इकबाल कास्कर ने ED से पूछताछ में Nawab Malik का नाम लिया है। इकबाल और मलिक की कंपनी के बीच में हुए एक जमीन की लेन देन के सबूत ED को मिले हैं। 9 नवंबर 2021 को महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने Nawab Malik के अंडरवर्ल्ड से रिश्ते का सनसनीखेज आरोप लगाया था। आरोप के अनुसार मलिक ने Dawood के गैंग से जमीनें खरीदी। बताया गया कि ये जमीनें मुंबई ब्लास्ट के आरोपियों की है। फडणवीस ने आरोप लगाया कि सरदार शाह वली खान और हसीना पारकर के करीबी सलीम पटेल के Nawab Malik के साथ व्यवसायिक संबंध हैं। इन दोनों ने Nawab Malik के रिश्तेदार की एक कंपनी को मुंबई के एलबीएस रोड पर मौजूद करोड़ों की जमीन कौड़ियों के दाम में बेची। फडणवीस के मुताबिक जमीन की बिक्री सरदार शाह वली खान और सलीम पटेल की थी। Nawab Malik भी इस कंपनी से कुछ समय के लिए जुड़े हुए थे। कुर्ला के एलबीएस रोड पर मौजूद 3 एकड़ जमीन सिर्फ 20-30 लाख रुपए में बेची गई, जबकि इसका मार्केट प्राइस 3.5 करोड़ रुपए से ज्यादा था। माना जा रहा है कि इस मामले में कार्रवाई करते हुए ED की टीम ने मलिक को पूछताछ के लिए उठाया और फिर गिरफ्तार किया। इससे पहले ED ने 15 फरवरी को भी मुंबई में छापेमारी की थी। जांच एजेंसी ने 10 स्थानों पर छापेमारी की थी, जिसमें 1993 के बम धमाके के मुख्य साजिशकर्ता Dawood Ibrahim की दिवंगत बहन हसीना पारकर, भाई इकबाल कास्कर और छोटा शकील के रिश्तेदार सलीम कुरैशी उर्फ सलीम फ्रूट के परिसर शामिल थे। Nawab Malik ने गिरफ्तारी के बाद कहा कि मैं लड़ूंगा, डरूंगा नहीं।
लेकिन डरेंगे नहीं, जीतेंगे और सबको नंगा करेंगे।
मलिक की गिरफ्तारी पर विपक्ष ने केंद्र सरकार पर हमला बोला है। विपक्ष के नेताओं का कहना है कि Nawab Malik ने बीजेपी की पोल खोल कर रख दी है, लिहाजा सरकार अपनी एजेंसियों का गलत इस्तेमाल कर रही है।